वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करेंगे new countdown book five third edition. इसकी हमने एक्सरसाइज एट भी स्टार्ट की हुई थी, जिसके हमने सेवन क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। नेक्स्ट है इसमें एट और नाइन क्वेश्चन, ये आपने खुद करना है और, और जैसे ये है क्वेश्चन, हम क्वेश्चन नंबर टेन से स्टार्ट करेंगे। Use the formula from to work out the area of following rectangle. Rectangle का हमने फाइंड आउट करना है, तो रेक्टेंगल में हम क्या करते हैं, एल मल्टीप्लाई बी होता है, तो हम इसको क्या करेंगे, area of rectangle L multiply B, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। एल है हमारे पास टेन, मल्टीप्लाई बी है हमारे पास सेवन, तो इसका आंसर आता है सेवन को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया ज़ीरो, सेवन वन ज़ार सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। वन पार्ट है टेन क्वेश्चन का, तो इसका दिया है लेंथ है हमारे पास ट्वेंटी वन, मल्टीप्लाई बी है हमारे पास फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, मीटर स्क्वायर में इसको दिया है, मीटर हैं दोनों, तो ये मीटर स्क्वायर में इसका आंसर आ जाएगा। थर्ड पार्ट है इसका area of rectangle, area of rectangle है L multiply B eighteen multiply B है हमारे पास नाइन, नाइन को हमने एटीन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आता है वन सिक्सटी टू। इसका फोर पार्ट करेंगे हम, एरिया ऑफ रेक्टेंगल है हमारे पास एल मल्टीप्लाई बी, एल की वैल्यू है हमारे पास थर्टी फाइव, बी की वैल्यू है हमारे पास सिक्स, मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव को सिक्स के साथ, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, थ्री कैरी हो गया, सिक्स थ्री ज़ार eighteen, nineteen, twenty, twenty one, two ten, two ten centimetre metre square, ये मीटर में है तो ये मीटर स्क्वायर इसका आंसर आता है। क्वेश्चन नंबर टेन आपका कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है use the formula to work out the area of following square. यहाँ पे हमने स्क्वायर का एरिया फाइंड आउट करना है, फार्मूला राइट करेंगे। स्क्वायर है हमारे पास, एरिया में हम स्क्वायर का करते हैं वो एल एल होता है, फोर साइड्स उसकी इक्वल होती हैं। एरिया ऑफ स्क्वायर उन्होंने दिया है थर्टीन सेंटीमीटर, फार्मूला राइट करेंगे एल मल्टीप्लाई एल, तो हम थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन करेंगे। थर्टीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास इसका आंसर आता है one sixty nine centimetre square. Next है इसका बी पार्ट है, ये ए क्वेश्चन नंबर अलेवन का फर्स्ट पार्ट था, ये सेकंड है एरिया ऑफ स्क्वायर हमने किया है तो हमारे पास एरिया ऑफ स्क्वायर दिया हुआ है एल मल्टीप्लाई एल, तो हमारे पास है फोर्टी मल्टीप्लाई फोर्टी। फोर्टी को फोर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो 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 सिक्सटीन, तो हमारे पास आंसर आ जाता है sixteen hundred, sixteen hundred centimetre square. का सी पार्ट है, स्क्वायर का है L multiply L, area of square है एल मल्टीप्लाई एल, तो हमारे पास आता है इसको सेवनटीन मल्टीप्लाई सेवनटीन किया है हमने, तो इसका आंसर आता है two eighty nine centimetre square. Next है इसका D part, area of square हम राइट करेंगे, area of square is equal to L multiply L, तो ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व के साथ, तो इसका आंसर आता है one forty four centimetre square. Question number seven है हमारे पास, work out these floor area by dividing the shape into rectangle. इसको हमने पहले रेक्टेंगल में डिवाइड करना है। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ए पार्ट है, इसको हमने रेक्टेंगल में किया है। रेक्टेंगल का जब भी हम फाइंड आउट करते हैं तो एल प्लस बी, इसका एल मल्टीप्लाई बी, इसकी जो एल लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं, इसका आंसर लेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसका आंसर लेंगे, दोनों को प्लस करेंगे तो हमें एरिया फाइंड आउट हो जाएगा एक रेक्टेंगल का। इसको देखते हैं हमने कैसे किया है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल है हमारे पास, एल मल्टीप्लाई ब्रेथ है हमारे पास, तो एल है हमारे पास थ्री, मल्टीप्लाई ब्रेथ है वन पॉइंट फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे इसको थ्री को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया, ज़ीरो फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो थ्री वन ज़ार थ्री, तो हमारे पास आ जाता है ये फाइव और थ्री और एक फोर। ये टू के बाद डेसिमल लगाए तो फोर पॉइंट फाइव हमारा इसका एरिया आ जाता है एक शेप का। नेक्स्ट शेप का करते हैं area of rectangle, area of rectangle of second shape हम निकालेंगे। एल मल्टीप्लाई ब्रेथ है तो लेंथ हमारे पास है सिक्स पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई फाइव, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे, तो सिक्स पॉइंट फाइव को जब हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स पॉइंट फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर आता है thirty two point five centimetre square. अब हम इनको प्लस कर लेंगे, दोनों एरिया हम करेंगे टू साइड टू रेक्टेंगल का प्लस कर लेंगे। फर्स्ट का ए का हमारे पास आया है four point five plus thirty two point five तो आ जाता है थर्टी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। दोनों को प्लस करने से हमारा इसका आंसर आता है। नेक्स्ट है इसका बी। एक तो हमने रेक्टेंगल ये उन्होंने डिवाइड करने को कहा है रेक्टेंगल बनाने को, एक हमने ये रेक्टेंगल बना ली है। तो अब हम इसको पहले ए को देखेंगे, थ्री पॉइंट फाइव है, इधर फोर मीटर है, यहाँ पे हमारे पास है सेवन। तो हमारे पास ये जो शेप है ये ए आ गई है, ये हमारे पास बी है, तो ये एट है। एट का अगर हम हाफ करेंगे तो यहाँ पे फोर आ जाएगा। अभी हम ए का फाइंड आउट करते हैं, फिर बी का करेंगे। नेक्स्ट है इसकी बी का हमने ए की एरिया फाइंड आउट करना है। Area of rectangle, area of rectangle आ जाएगा हमारे पास एल मल्टीप्लाई बी। हमारे पास इसका आता है three point five metre multiply four metre. इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई किया हमने फोर से, फोर्टीन मीटर क्यूब, ये हमने फाइंड आउट किया है। आगे है area of B, area of rectangle of A, ये ए का था, ये बी का है। बी का एरिया ऑफ रेक्टेंगल आएगा four metre multiply seven metre. Seven को फोर से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी एट मीटर स्क्वायर आ गया है। तो ये आता है fourteen metre square plus twenty eight metre square. तो इसको आता है एट और टू ट्वेल्व, वन कैरी हो गया है, टू थ्री और एक फोर मीटर स्क्वायर इसका आंसर आता है। नेक्स्ट है हमारे पास question number thirteen. This is a floor plan of school building, work out the area of each room in. ये हमारे पास एक शेप दी हुई है, इसको हम रेक्टेंगल की शेप है, इसको हम डिवाइड करेंगे। ए का एरिया है, स्कूल का एक मैप दिया हुआ है, ये क्लासरूम है, ये क्लासरूम बी है, सेकंड है, ये प्ले रूम है, ये टॉयलेट है, ये फ्लोर प्लान है। हम इसको डिवाइड करके इसके एरिए की मेजरमेंट निकालेंगे। पहले हम ए की निकालेंगे। ए में है एट मल्टीप्लाई फिफ्टीन। इसको हम देखते हैं कैसे इसका एरिया निकालते हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगल है क्लासरूम ए का, एल मल्टीप्लाई बी, तो हमारे पास आ जाता है फिफ्टीन मल्टीप्लाई एट। इसको हमने मल्टीप्लाई किया है, फिफ्टीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी मीटर स्क्वायर आ जाता है। इसका नेक्स्ट इसका है हाफ पार्ट जो रेक्टेंगल का है वो फोर और सिक्स है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे। एरिया ऑफ रेक्टेंगल है एल मल्टीप्लाई बी, तो एल हमारे पास आता है सिक्स मल्टीप्लाई फोर, six four are twenty four metre square. इसका हम टोटल करेंगे ए और बी का रेक्टेंगल जो हैं one twenty metre square plus twenty four plus करेंगे फोर टू टू ज़ार फोर और वन, इसका आंसर आता है मीटर स्क्वायर आ जाता है। ये एरिया ऑफ ए जो रूम है उसकी मेजरमेंट हमारे पास आ जाती है। सेकंड बी की फाइंड आउट करेंगे। एरिया ऑफ रेक्टेंगल है एल मल्टीप्लाई बी, तो हमारे पास एल है एट मल्टीप्लाई थ्री, तो eight three ज़ार twenty four metre square आ गया है। नेक्स्ट है हमारे पास एरिया ऑफ रेक्टेंगल है, हमारे पास ये आता है, ये हमारे पास फिफ्टीन है, ये नाइन पॉइंट फाइव है। इन दोनों को पहले हमने एट को थ्री को मल्टीप्लाई किया था, अब फिफ्टीन को और नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे। तो एल मल्टीप्लाई बी, तो इधर हमारे पास आ जाता है फिफ्टीन मल्टीप्लाई नाइन पॉइंट फाइव, तो इसका आंसर आता है one forty two point five metre square. इन ए को और बी को प्लस कर देंगे, ए प्लस बी टोटल जो है इसका टोटल जो है ए और बी का हम इसको प्लस करेंगे तो हमारे पास है twenty four metre square plus one forty two point five metre square, दोनों को हमने प्लस किया है, one sixty six point five metre square जो है हमारा बी रूम का भी हमारे पास वैल्यू आ जाती है। Area of toilet find out करेंगे, एल मल्टीप्लाई बी, तो हमारे पास है सेवन मल्टीप्लाई फाइव, सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई किया, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है हमारे पास प्ले रूम का है, प्ले रूम का एरिया है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल है हमारे पास L multiply B seven multiply five, तो इसका आंसर आ जाता है thirty five metre square. Play room का था, पहले हमने सेवन मल्टीप्लाई फाइव किया है, नेक्स्ट हम करेंगे twenty five multiply fifteen. Area of rectangle है एल मल्टीप्लाई बी, तो हमारे पास इसका आता है ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई फिफ्टीन, इसका आंसर आता है हमारे पास three ninety five metre square, three ninety five metre square. A plus B हम करेंगे थर्टी फाइव, थ्री नाइन्टी फाइव, ये थ्री नाइन्टी फाइव नहीं थ्री सेवेंटी फाइव है, three seventy five plus thirty five, तो हमारे पास इसका आंसर आता है three seventy five plus thirty five.
Four ten metre square. इस तरह हमने फोर जो रेक्टेंगल हमारे पास अलग अलग थे उनकी वैल्यू फाइंड आउट कर ली है। एरिया ऑफ क्लासरूम ए की वैल्यू हमारे पास आई थी 144 मीटर स्क्वायर, बी की हमारे पास आई थी 166 पॉइंट मीटर स्क्वायर, सी की हमारे पास आई थी टॉयलेट की 35 मीटर स्क्वायर और डी की हमारे पास आई है 410 मीटर स्क्वायर। हमने सारे रेक्टेंगल की वैल्यू फाइंड आउट कर ली है। इसके साथ आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आपने इसको सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।